Hello everyone, ऐसे बहुत सारे questions आते हैं जिसमें हमारे followers जो pregnant moms हैं, वो पूछती हैं कि क्या हमें सीडी नहीं चढ़नी चाहिए, क्या हमें भारी काम नहीं करना चाहिए, किस महीने से हम पोच्छा लगा सकते हैं, तो ये कुछ बताना जरूरी हो गया है कि किन महीलाओं को भारी काम से सी आपके सारे काम करती हैं, जैसे कि पहले के समय में गाउं में महीलाएं आराम से कर लेती थी, आज के समय में भी आटट गंडे की शिफ्ट भी करती हैं pregnant moms, लेकिन कई conditions ऐसी हैं, जिसमें miscarriage risk होता है, जिसमें condition ऐसी होती है कि pre-term labor का risk होता है, तो आपकी doctor आपको suggest करती है कि आपको bed rest करना है, तो इस वीडियो में हम उस conditions को समझ लेंगे, ताकि आप अपना ख्याल रख सके, तिसे अगर आप डियाबिटिक है, तो आपको अपना धियान रखना है, अपनी diet का धियान रखना है, बहुत सादा महनत का काम नहीं करना है, fasting में गाप नहीं होना चाहिए लगबग हर दो घंटे पे आपको थोड़ा सा कुछ लेना है, मेन मील के अलावा बीच में आप स्नाकिंग कर सकते हैं, fruits, nuts, कुछ भी ले सकते हैं, जो कि आपको खाना होता है आपके routine के according, अगर आपको thyroid issues हैं, तो थाराइड issues में भी मिस्कारजरस के जादा रहता है, खास मीठी चीजें, जितनी प्रोसेस्ट चीजें हो नहीं खानी है, भारी काम नहीं करना है, अपनी प्रेग्निंसी में अपना ख्याल रखना है, फल सबजीया जादा खानी है, अगर आप अबेस हैं या आपको PCOD के हिस्ट्री रही है, PCOD के दरान आपको conceive हुआ है, तो ऐसी condition मे आपको ध्यान रखना है, कि अगर है, तो अपने वेट को मैनेज करके चले, हवी वर्क आउट न करें, प्रीक्लांप्सिया, हाई बीपी की कंडिशन, अगर आपको बीपी इस्यू है, तो इसमें प्रीटर्म लेबर का रिस्क बहुत ही ज्यादा होता है, तो ऐसे में आपको अपकी कंडिशन को और परिशानी में डालती है, वो चीज़ें आपको नहीं करनी है, ब्लड प्रिशर मेंटें रहना चाहिए, अलर्जी कंडिशन, कई महिलाओं को सीजन से अलर्जी है, तो बहुत जादा असर पड़ता है आपकी प्रेगनसी पर, तो ऐसे में आप आपको extra care करनी है, exposure से, pollution से, जिन चीज़ों से आपको allergy है, जिन food से आपको allergy है, उन से, अगली जो difficult situation होती है प्रेगनसी में, तो कि pregnant mom के लिए थोड़ी sensitive चीज़ है, वह है placenta position, अगर placenta नीचे की तरफ है, placenta position के उपर मेरा detailed video भी है, अब ज़रूर देखिएगा अकर आपक अगली जो complicated situation है, है, वह हाई maternal age, अगर गर्भधारण जिसस्त्री ने किया है, उसकी उम्र जादा है, तब भी extra care की जरूरत होती है, तो extra care अपनी करें, अगर आपको जादा rest doctor ने रिकमेंड गया है, तो ऐसे में ब्रीधिं एक्सराइज करें, जिससे कि आपका अस्तनाव कंट्रोल हो जाए